गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं हरीश भारद्वाज आप सभी का gyanpeeth परिवार में स्वागत करता हूं। जैसा आपको पता है, हर सैटरडे को हम एक WEEKLY TEST लेते हैं और ये टेस्ट बहुत ज़रूरी होता है। आज के टेस्ट की खास बात यह है कि जो डिस्कशन हुआ है ना, उस पर बेस्ड आपको नए क्वेश्चन सामने मिलेंगे। क्योंकि होता क्या है, अगर हम पहले ही एमसीक्यू कर लेते हैं तो कई बच्चों को तो ऑप्शन तक रट जाते हैं, उनको पता नहीं चल पाता कि वास्तविकता क्या है। इसलिए जो डिस्कशन किया है उस डिस्कशन में अगर आपने अपने आप को इन्वॉल्व रखा है तो आप 40 के 40 क्वेश्चन सही कर पाओगे। कुछ क्वेश्चंस रिपीटेड भी हैं, यानी कि उस क्वेश्चन को हम कर चुके हैं, ज़्यादातर क्वेश्चंस नए मिलेंगे। 120 मार्क्स का टेस्ट है, यानी कि सही का प्लस थ्री, गलत का माइनस वन। आपको अपना स्कोर बताना है 120 में कितना हुआ। हाँ, जैसा हमने बताया है अपने प्लान के हिसाब से हम चल रहे हैं। हमें पता है कि हम सैटरडे को क्या करते हैं। सैटरडे को हमारा डिस्कशन होता है विविध टॉपिक्स, ठीक है। तो केवल दो ही टॉपिक्स हैं जो विविध में आज शामिल हुए हैं, तो फटाफट उनको बताते ही हमारा जो टेस्ट है वो शुरू हो जाएगा, यानी जस्ट हमारा टेस्ट ही शुरू होगा थोड़ी देर में ही, ठीक है। दूसरा मिक्स क्वेश्चंस, हमारे मिक्स क्वेश्चंस तो रहेंगे ही टेस्ट के माध्यम से, फुल वीक टेस्ट, तो ये हमारा आज का डिस्कशन होगा। तो सैटरडे की क्लास अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है, क्योंकि जितना हमने पूरे हफ्ते पढ़ा है उस सबका एक अच्छा रिवीजन होता है, बहुत ठोस रिवीजन होता है, और आपको भी पता चल पाता है कि आपका क्या लेवल है, आपने जो करंट पढ़ा है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो आप बता पा रहे हो कि नहीं बता पा रहे हो। तो सब अपना रियल स्कोर जरूर बताएंगे। टेस्ट स्टार्ट करने से पहले हम विविध टॉपिक वाला पार्ट कर लेते हैं आज का। देखो, आईटीपीओ कॉम्प्लेक्स की बात हो रही है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने भारत मंडपम का उद्घाटन किया। ये बोला जाता है कि अगर ये हमारा, जैसे ही आप देख रहे हो इतना भव्य है, कि ये नया कॉम्प्लेक्स दुनिया के शीर्ष टेन, दुनिया के टॉप टेन कन्वेंशन सेंटर में शामिल हो जाएगा। जर्मनी के हनोवर और चीन के जो शंघाई जैसे विख्यात कन्वेंशन सेंटर हैं उनको टक्कर देगा। तो हमें इतनी बात पता होना चाहिए, ये क्या नाम है, भारत मंडपम। इसका नाम हमें पता होना चाहिए, भारत मंडपम। भारत मंडपम के नाम से नया आईटीपीओ कॉम्प्लेक्स यहाँ पर स्थापित किया गया है। इतनी बात आपको जरूर ध्यान रखनी है। एक छोटी सी बात और है, फिर हमारा टेस्ट शुरू हो जाएगा। ओडिशा सीएम, आपको पता होना चाहिए देश के दूसरे सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने वाले न-, नवीन पटनायक हो गए, ठीक है। इनके बारे में एक जानकारी और प्राप्त कर लो आप। सीएम पटनायक ओडिशा के पांच बार मुख्यमंत्री रहे। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि सबसे लंबे कार्यकाल के जो मुख्यमंत्री रहे हैं उसमें ये दूसरे नंबर के हैं, ठीक है। नवीन पटनायक ने 5 मार्च 2000 को मुख्यमंत्री पद कार्यभार संभाला था और 23 साल 138 दिनों तक इस पद पर रहे। और वो पहले से जो, जो सबसे ज़्यादा समय तक रहे ना, उससे बहुत ही कम समय पहले मतलब पीछे हैं, यानी उनके लगभग बक-, बराबर पर ही आ चुके हैं। यहाँ पर बात करें, सीएम नवीन पटनायक ने पश्चिम बंगाल के ज्योति बसु का रिकॉर्ड तोड़ा है, जो 23 वर्ष और एक दिन तक सीएम रहे थे, ठीक है। इनका रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ दिया क्योंकि ये 138 दिनों तक हो गए, तो ऑब्वियस सी बात है रिकॉर्ड टूट गया। अब उनसे आगे सिक्किम के पूर्व मुख्यमंत्री पवन कुमार चामलिंग हैं। सिक्किम के पूर्व मुख्यमंत्री, यानी कि आपको ध्यान रखना है कि अगर आपसे पूछा जाता है कि सबसे लंबे कार्यकाल के, क्योंकि इन्होंने ये भी रहे थे कभी, ठीक है, ज्योति बसु सबसे लंबे कार्यकाल के सीएम रहे थे, उनका रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ा था। तो अगर आपसे पूछे कि बताओ सबसे लंबे कार्यकाल के मुख्यमंत्री कौन रहे हैं, पवन कुमार चामलिंग, ठीक है, सिक्किम के पूर्व मुख्यमंत्री पवन कुमार चामलिंग। अब आप देखो कितना अंतर है, बहुत थोड़ा सा अंतर है, ये 24 साल के आसपास रहे, 24 साल से थोड़ा सा ज्यादा तक सीएम रहे, और ये 23 साल 138 दिनों तक, ठीक है, तो इनका रिकॉर्ड अभी टूट सकता है। अब हम आज का टेस्ट प्रारंभ करते हैं, ठीक है। टोटल 40 क्वेश्चंस हैं, टोटल डिस्कस हो चुका है, तो इसमें मैं बिल्कुल डिस्कशन नहीं करूंगा, आप कमेंट फटाफट करते चले जाओ किसका क्या आंसर है, ठीक है। आप कमेंट करोगे और बाद में मुझे 120 में से कितना स्कोर हुआ है ये जरूर बताना, मुझे भी तो पता चले ना कि बच्चे कैसा कर रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, WHO के अनुसार Middle East respiratory syndrome corona virus M E R S CoV V, M E R S CoV V किस जानवर के असुरक्षित संपर्क से फैला है? WHO ने कुछ बताया है ना कि इस जानवर के असुरक्षित संपर्क में आओगे तो ये हो सकता है, ठीक है। Unprotected contact with which animal according to WHO Middle East respiratory syndrome corona virus, ठीक है, is spread through unprotected contact with which animal? तो ये एनिमल है ड्रोमेडरी ऊंट, सी इसका सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, what is Akira which was in discussion recently? Akira क्या है जो हाल ही में चर्चा में रहा था? अकीरा, तो ये है हमारा अफ्रीका में फैली कोई बीमारी है ये। दूसरा है जीआई टैग प्राप्त कॉफी की एक किस्म है। तीसरा है इंटरनेट रैंसमवेयर है, या इसमें से कोई नहीं है। तो सभी पहचान गए होंगे, सी इसका सही आंसर है। मैंने बताया था रैंसमवेयर क्या होते हैं, ये फिरौती मांगने वाले मालवेयर होते हैं, यानी कि जो खराब भावना से सॉफ्टवेयर तैयार किए जाते हैं वो मालवेयर हो गए, उसी का एक प्रकार है रैंसमवेयर। इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं अकीरा के बारे में। अगला है पीएम मोदी ने कहां सेमीकॉन इंडिया का शुभारंभ किया है? कहां पर सेमीकॉन इंडिया का शुभारंभ किया गया? तो इसका सही आंसर है गांधीनगर। आपको मैंने बताया था सेमीकंडक्टर एलिमेंटल स्टेट में केवल दो ही होते हैं, सिलिकॉन और जर्मेनियम। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए क्या सिलिकॉन और जर्मेनियम ही सेमीकंडक्टर हो सकते हैं, ऐसा नहीं है, सेमीकंडक्टर और हो सकते हैं, लेकिन एलिमेंटल स्टेट में केवल सिलिकॉन और जर्मेनियम है। या आपसे पूछा जाए कि क्या सेमीकंडक्टर केवल एलिमेंटल स्टेट में ही हो सकते हैं, ऐसा नहीं है, कंपाउंड स्टेट में भी हो सकते हैं, जिंक सल्फाइड, एल्यूमिनियम फॉस्फाइड, ठीक है। ये आप चाहो तो ध्यान रख लो, लेकिन इनको कभी नहीं भूलना, this is most important. ये हमारा जर्मेनियम और सिलिकॉन, ठीक है, आप लिख सकते हो जर्मेनियम सिलिकॉन, ये केवल यही सेमीकंडक्टर होते हैं एलिमेंटल स्टेट में।
अगला आता है Who has been announced as the brand ambassador for the ICC Men's World Cup 2023? ICC पुरुष विश्व कप 2023 के लिए ब्रांड एम्बेसडर किसको घोषित किया गया है? तो इसका सही आंसर है शाहरुख खान। शाहरुख खान को घोषित किया गया है। हाल ही में सात्विक चिराग की गोड़ी ने, जोड़ी ने recently Satwik Chirag pair has created a history by winning which title for the first time. पहली बार कौन सा टाइटल, कौन सा खिताब जीतकर इतिहास रच दिया है सात्विक चिराग की जोड़ी ने? फटाफट आंसर करो, ठीक है, आंसर आने चाहिए, लगातार कमेंट करते रहो कि आपका क्या होगा। तो इसका सही आंसर है कोरिया ओपन 2023। अगला है हमारा who has become the first woman armless, ये ध्यान रखना, देखो आर्मलेस है, ठीक है, तो इनके हाथ नहीं है, ये मतलब खुद ही देखो कितनी इंस्पिरेशन है हमारे सबके लिए, ठीक है, कि कितनी इंस्पिरेशन देती है कि हाथ नहीं है फिर भी इन्होंने ये खिताब हासिल किया है। विश्व फाइनल में पहुँचने वाली पहली महिला आर्मलेस महिला तीरंदाज बनी है, तो ये है शीतल देवी, ठीक है, जम्मू कश्मीर की है शीतल देवी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला है हमारा रिसेंटली ये हमसे पूछा है लीजा फ्रांचेटी, ठीक है, Lisa Franchetti has been appointed as the first woman navy chief of which country, ठीक है, किस कंट्री की, किस देश की हाल ही में लीजा फ्रांचेटी पहली बार किस देश की महिला नौसेना प्रमुख नियुक्त की गई हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, फटाफट आप कमेंट करके बताओ। हाँ वेरी गुड, इसका सही आंसर है यूएसए, यूएसए की अपॉइंट की गई है। जितने भी बच्चे कमेंट कर रहे हैं ज्यादातर बच्चों के देखो सही आंसर आ रहे हैं, ये दिखा रहा है कि आपने पढ़ाई तो की है। कुछ बच्चे ऊटपटांग आंसर भी कर रहे हैं, तो समझ लेना कि बाकी को देखो कि जब ये पढ़ रहे हैं तो हम, हमें भी पढ़ना चाहिए ना, ठीक है। तो लगातार प्रयास करो, प्रयास करोगे तो डेफिनेटली कोई ना कोई सॉल्यूशन निकलेगा, हमेशा कोशिश करते रहना चाहिए। हाल ही में चर्चा में रहा देश का पहला निजी हिल स्टेशन लवासा शहर। लवासा शहर बताया था ना मैंने, लवासा शहर प्रोजेक्ट कैसे फेल हुआ है, सपना टूटा, तो एक छोटी सी लापरवाही से। तो लवासा शहर किस राज्य में है? महाराष्ट्र इसका सही आंसर है, पुणे के पास। अगला है, हाल ही में सबसे कम उम्र में नॉर्थ चैनल पार करने का रिकॉर्ड, सबसे कम उम्र में नॉर्थ चैनल पार करने का रिकॉर्ड अंशुमन के द्वारा बनाया गया है, ये इसका सही आंसर है, अंशुमन ने रिकॉर्ड बनाया है। अगला है फीफा रैंकिंग 2023 की ताजा रैंकिंग में what is the rank of Indian football team in the latest FIFA ranking 2023। जो अभी हाल ही में फीफा रैंकिंग जारी की गई है उसमें हमारी रैंकिंग क्या हो गई है, तो हमें याद होना चाहिए अब हम नाइन्टी नाइन्थ पोजीशन पर हैं, ठीक है, एक नंबर का अभी एक पोजीशन का उछाल मिला है।
अगला है ड्यूकेन मस्कुलर डिस्ट्रॉफी डीएमडी, इसके बारे में तो बहुत डिटेल में पूरा डिस्कशन किया हुआ है, फिलहाल आप इसका आंसर दो। डीएमडी के उपचार के लिए किसके साथ एक सहयोगात्मक प्रयास हेतु समझौता किया गया है? तमिलनाडु भारत के डॉक्टरों और जापान के वैज्ञानिकों के मध्य, भारत के डॉक्टरों और फ्रांस के, भारत के डॉक्टरों और जर्मनी के, भारत के डॉक्टरों और ऑस्ट्रेलिया के। तो किसके मध्य किया गया है? ध्यान रखना हमेशा ये जापान, ठीक है, इसका सही आंसर है ए, ठीक है। ये आपको मैंने सब इसके बारे में बताया था, ठीक है। ये एक हेरिडिटी वाली डिजीज है और ये बच्चों बालकों में होती है, उसकी वजह भी मैंने सब एक्सप्लेन कर दी है। बालकों मतलब बॉयज में होती है। भारत की पहली कैनबिस मेडिसिन परियोजना, मोस्ट इंपॉर्टेंट, भारत की पहली कैनबिस मेडिसिन परियोजना यानी कि भांग, भाई आप बताओ भांग से मिर्गी जैसे रोगों का उपचार किया जा रहा है, यहाँ पर कैंसर के रोगों का भी उपचार करने की बात की गई है। तो भारत की पहली कैनबिस मेडिसिन परियोजना कहाँ स्थापित की गई है? ठीक है, ये याद रखना, जम्मू इसका सही आंसर है। अगला देखते हैं, क्या आप बता सकते हो भांग की खेती पर रोक किसने लगाई थी? बोलते हैं भांग पिए रहता था उसी ने लगाई थी, औरंगजेब ने, ठीक है, भांग की खेती पर रोक लगाई थी औरंगजेब ने। और तंबाकू की खेती पर रोक लगाने वाला कौन था? जहांगीर। तो इसका सही आंसर है ए। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में किस राज्य में आवारा पशुओं से फसल को बचाने के लिए मुख्यमंत्री खेत सुरक्षा योजना शुरू की गई? किस राज्य ने शुरू की है मुख्यमंत्री खेत सुरक्षा योजना? इसका सही आंसर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में आवारा पशुओं से फसल को बचाने के लिए मुख्यमंत्री खेत सुरक्षा योजना शुरू की गई। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मिशन शक्ति स्कूटर योजना शुरू की? और ये वास्तव में जो सेल्फ हेल्प ग्रुप मतलब सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप है एस एच जी, इनके लिए मुख्य रूप से ये किया गया है। मिशन शक्ति स्कूटर योजना ये उड़ीसा सरकार द्वारा शुरू किया गया है। हाल ही में किस राज्य में भगवान श्री राम की 108 फीट ऊंची प्रतिमा की आधारशिला रखी गई है? 108 फीट, और बोला जा रहा है कि संभवतः ये सबसे ऊंची प्रतिमा हो जाएगी भगवान श्री राम की। आंध्र प्रदेश इसका सही आंसर, कर्नूल जिला आंध्र प्रदेश। हाल ही में किस राज्य को भारत का पहला कंस्ट्रक्शन इनोवेशन हब मिला है? कौन सा राज्य है जिसको पहला कंस्ट्रक्शन इनोवेशन हब मिला है? केरल इस, इसका सही आंसर है, Kerala is the right answer. अगला देखते हैं, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म आधारित गिग वर्कर्स के लिए, ये मैंने बताया था गिग वर्कर्स कौन होते हैं, ठीक है, जो मतलब आपको जैसे आप अमेज़न, फ्लिपकार्ट या जोमेटो, इनके जो डिलीवरी बॉय होते हैं, ठीक है, ये गिग वर्कर बोले जाते हैं। एक निर्धारित टाइम पे आपको कोई चीज़ पहुंचाते हैं, सामान पहुंचाते हैं, तो इनके प्रोटेक्शन के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म आधारित गिग वर्कर्स के कल्याण के लिए विधेयक पारित करने वाला पहला राज्य कौन बन गया? Which state has become the first to pass a bill for the welfare of online platform based gig workers? तो दिस इज राजस्थान. ठीक है, राजस्थान पहला राज्य बन गया है। अगला है, विश्व व्यापार संगठन का तेरहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? ठीक है, अभी हाल ही में आपको पता है जो हमारा विश्व व्यापार संगठन है डब्ल्यूटीओ, ठीक है, इसका तेरहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? क्या अबू धाबी में किया गया है, जंजीबार में किया गया है, पेरिस में किया गया है या नई दिल्ली में किया गया है? वेरी गुड, इसका सही आंसर है अबू धाबी। ठीक है, Abu Dhabi is the correct answer. आपको पता होना चाहिए अबू धाबी ने, अबू धाबी में आईआईटी दिल्ली का कैंपस स्थापित हो रहा है और जंजीबार में आईआईटी मद्रास का कैंपस स्थापित हो रहा है। राज्यसभा की अध्यक्षता करने वाली नागालैंड की पहली महिला कौन बनी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नागालैंड की पहली महिला कौन बन गई है? इनका सही आंसर है फांग नोन कोन्याक। फांग नोन कोन्याक पहली महिला बन गई है जिन्होंने राज्यसभा की अध्यक्षता की है। अगला देखते हैं, हाल ही में किस देश ने लिंग परिवर्तन और ट्रांसजेंडर विवाह पर प्रतिबंध लगाने के लिए जो कानून लाए हैं, कौन सा वो राज्य है जिसने अभी लिंग परिवर्तन ट्रांसजेंडर विवाह पर प्रतिबंध लगा दिया है? अभी हाल ही में ये प्रतिबंध किसने लगाया है? Russia is the correct answer. अगला है, हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने कहां फ्रेंड्स ऑफ ब्रिक्स बैठक में हिस्सा लिया? कहां हिस्सा लिया है? तो इसका सही आंसर है जोहान्सबर्ग। आपको पता होना चाहिए ब्रिक्स बैठक का आयोजन दक्षिण अफ्रीका में किया जा रहा है, तो ये जोहान्सबर्ग इसका सही आंसर होगा। अगला है हमारा, हाल ही में भायखला रेलवे स्टेशन को, किस स्टेशन को? भायखला रेलवे स्टेशन को यूनेस्को का एशिया प्रशांत सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार मिला है। ये स्टेशन किस राज्य में है? अभी हाल ही में मिला है ना, मैंने बताया था ये सब कुछ। तो इसका सही आंसर क्या है? Maharashtra is the correct answer. Maharashtra के स्टेशन को मिला है। Who has achieved a remarkable feat, अगर आपसे पूछा हाल ही में जापान में विश्व तैराकी चैंपियनशिप में किसने 400 मीटर व्यक्तिगत मेडले में प्रसिद्ध अमेरिकी तैराक माइकल फिलिप्स, भाई सभी जानते हैं इनका नाम, बहुत प्रसिद्ध ये तैराक हैं, कि अंतिम व्यक्तिगत विश्व रिकॉर्ड को तोड़कर एक उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल की है। तो ये कौन है? ये है लियोन मार्चंद और ये कहाँ के हैं? फ्रेंच हैं। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। पेन गोंगशेंग किस देश के केंद्रीय बैंक के नए गवर्नर बने हैं? पेन गोंगशेंग किस देश के केंद्रीय बैंक के नए गवर्नर बने हैं? तो ये देश है चीन, चीन के नए गवर्नर बने हैं। अगला है, एक बात आप ध्यान रखना, मिशेल ब्लॉक, अगर आपसे पूछे मिशेल ब्लॉक ये किस देश के केंद्रीय बैंक की पहली महिला गवर्नर बनी है, तो ये ऑस्ट्रेलिया इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, इनको मैच करना है। देखो हम पूरे हफ्ते के ARANT AFFAIRS तो आपको कराते ही हैं, रिवाइज कराते हैं, साथ के साथ जो इससे पहले जो पुराने ARANT AFFAIRS हैं उनको भी टेस्ट में भी शामिल कर लेते हैं और डेली ARANT AFFAIRS में भी शामिल करते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली आपको एग्जाम देना है तो उसमें एक हफ्ते के तो आएंगे नहीं, बाकी के भी आएंगे ना। तो मेरा प्रयास ये रहता है कि किसी ना किसी रूप में आपके बाकी भी रिवाइज होते रहें, ठीक है। जैसे ये भी समझ सकते हो, किताबों पे बेस्ड मैंने अभी आपको कराया था, तो आप इसका आंसर बताओ क्या होगा। The light we carry overcoming in uncertain times, तो ये पुस्तक किसकी है? मिशेल ओबामा की पुस्तक है। नाउ यू ब्रीथ, ये राखी कबी-, राखी कपूर की पुस्तक है। विक्ट्री सिटी, ये सलमान रश्दी की पुस्तक है। और थ्रू द ब्रोकन ग्लास, ये, ये ऑटोग्राफी ये किसकी है? टी एन सेशन की। तो आप देखोगे इसमें वन का जिसमें बी हो तो ये है वन का बी, लेकिन टू का ए भी होना चाहिए तो टू का ए भी है, थ्री का डी भी होना चाहिए, बस हो गया, यही आंसर आपका सही है, B is the correct answer. अगला ये सेम इंग्लिश में है, उससे कोई फर्क नहीं है, आप समझ गए होंगे। अगला है who is the first actress of Asian origin to win Oscar award. Oscar award जीतने वाली एशियाई मूल की पहली अभिनेत्री कौन है? ये आपको पता होना चाहिए, भले ये करंट थोड़ा पुराना है लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आपको पता होना चाहिए मिशेल यो, ठीक है। इसके अलावा भारतीय द एलिफेंट विस्पर और वो नाटू नाटू, ये भी आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। मैंग्रोव पारिस्थितिक तंत्र, when was the International Day for Conservation of Mangrove Ecosystem 2023 observed? ठीक है, कब ये मनाया गया था? तो ये मनाया गया था 26 जुलाई को, और इसी दिन हम कारगिल दिवस भी मनाते हैं, कारगिल दिवस। इस बार कारगिल दिवस कौन सा हुआ था? चौबीसवां था, चौबीसवां कारगिल दिवस मनाया गया, ठीक है। अगला है हमारा when was National Fish Farmers Day celebrated. राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस कब मनाया गया? राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस मनाया गया 10 जुलाई को। D is the correct answer. अगला देखते हैं, एक और आपके सामने लिखा हुआ है, एक थीम लिखी हुई है, लैंगिक समानता की शक्ति को उजागर करना, दुनिया की अनंत संभावनाओं को अनलॉक करने के लिए महिलाओं और लड़कियों की आवाज को ऊपर उठाना, ये थीम है। इस थीम के साथ विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया गया? तो ये मनाया गया eleventh of July. A is the correct answer. अगला है क्यू डांग्यू। क्यू डांग्यू संयुक्त राष्ट्र के किस संगठन के महानिदेशक अभी नियुक्त किए गए हैं? Qu Dongyu was re-elected as the Director General of which organization of the United Nation? तो इसका सही आंसर है UNFAO, United Nation Food and Agriculture Organization. B is the correct answer. Who was recently appointed by the central government as the acting chairman of National Green Tribunal? कौन नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के एक्टिंग चेयरमैन यानी कि कार्यवाहक, अ, जो अध्यक्ष हैं वो कौन नियुक्त हुए हैं? तो आपको पता होना चाहिए न्यायमूर्ति शिव कुमार सिंह, और ये इलाहाबाद हाई कोर्ट से हैं, ठीक है, इलाहाबाद हाई कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश।
अगला है, in July 2023 the central government appointed the new chairman of international financial services financial services central authority IFSCA। IFSCA इसका मुख्यालय गिफ्ट सिटी में है, ठीक है। और अगर आपसे पूछे कि अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्रीय प्राधिकरण आईएफसीए का नया अध्यक्ष किसको नियुक्त किया है, के राजा रामन इसका सही आंसर है, के राजा रामन, ठीक है। और गिफ्ट सिटी के नाम से आपको एक बात जरूर याद आनी चाहिए, डीकन यूनिवर्सिटी पहला विश्वविद्यालय जो विदेशी विश्वविद्यालय उसका कैंपस इंडिया में स्थापित हुआ है, ऑस्ट्रेलिया का। हाल ही में किसने सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो उसका सही आंसर है नीरज, नीरज अखौरी, ठीक है। किसकी जगह ली है? केसी झंवर की जगह ली है और ये बने उपाध्यक्ष। अगला है हमारा, ये पूछा है हमसे who took charge as the new prime minister of Finland recently, तो इसका सही आंसर है पेट्री ओर्पो। पेट्री ओर्पो अभी फिनलैंड के प्राइम मिनिस्टर बने हैं। अगला है, भारतीय मूल की कितनी महिलाएँ फोर्ब्स 2023 की 100 सबसे अमीर महिलाओं की सूची में शामिल की गई हैं? कितनी महिलाएँ शामिल की गई हैं? तो इसका सही आंसर मैं बताने जा रहा हूं, चार महिलाएँ शामिल की गई हैं। और चार महिलाओं के बारे में एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूं। ये चार महिलाएं हैं जयश्री उल्लाल, नीरजा सेठी, नेहा नरखेड़े, इंदिरा नुई। इसमें खास बात यह है, इन सब में सबसे अमीर कौन सी है भारतीय मूल की? तो यह है जयश्री उल्लाल। और अगर आपसे पूछे सबसे युवा कौन है, तो सबसे युवा है नीरजा सेठी। इतनी बात आपको अलग से पता होना चाहिए। For the first time in the history of Indian army a woman officer was posted at the highest battle field in the world Siachen. ठीक है, तो पूरे संसार में पहली बार एक महिला अधिकारी जो विश्व के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में तैनात की गई हैं, तो सबको पता होना चाहिए शिवा चौहान। ठीक है, ये थोड़ा पुराना करंट है फिर भी है इसमें शामिल दो चार। अगला है, विदेशी धरती पर सुखोई विमान उड़ाने वाली पहली महिला अधिकारी, विदेशी धरती, ठीक है, जो वीर गार्जन में शामिल हुई थी, ठीक है, Avani Chaturvedi. D is the correct answer. ठीक है, पहली फाइटर। हाल ही में बाल कृष्ण दोषी का निधन हो गया है, वे एक प्रसिद्ध थे, अब सबको पता है वो कौन थे, एक प्रसिद्ध आर्किटेक्ट थे। और 2018 में आर्किटेक्ट का नोबेल प्राइज कहे जाने, कहा जाने वाला, नोबेल प्राइज बोलते हैं उसको, आर्किटेक्ट का नोबेल प्राइज प्रित्जकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था इनको। 2023 का, 2023 का पद्म विभूषण भी इनको मिला था। नीलमणि फूकन का अभी निधन हुआ है, इनको छप्पनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है, छप्पनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार।
ठीक है, ये एक प्रसिद्ध कवि एवं साहित्यकार थे। और टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में मध्य प्रदेश का चौवनवा जिला घोषित हुआ है। तो आपको पता होना चाहिए चौवनवा जिला नागदा घोषित हुआ है और नागदा दो जिलों से कटकर बना है, चार तहसील इसमें है, एक खुद नागदा, एक खाज रौद, ठीक है, एक आलोट और एक ताल। ये दो राजधानी रतलाम की हैं, रतलाम रतलाम से अलग हुई हैं, मतलब अब तो खैर इसी की मानी जाएंगी, रतलाम से अलग हुई हैं और ये दो राजधानी उज्जैन से अलग हुई हैं। तो ये जो नागदा बना है उज्जैन और रतलाम से बना है, उज्जैन और रतलाम। बहुत पूछा जाता रहा है उज्जैन किस नदी के किनारे पर है, क्षिप्रा नदी के किनारे पर, ठीक है। और अगर आपसे पूछे नागदा किस नदी के किनारे पर है, चंबल नदी के किनारे पर, ठीक है। अगर आप पीडीएफ लेना चाहते हो, ना केवल इस कोर्स की बल्कि पेड कोर्स की भी, सबकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी। इसके लिए आपको कोर्स ज्वाइन करना पड़ेगा जिसकी फ़ी बहुत ही कम रखी है, दो साल के लिए केवल दो सौ रुपये की फ़ी है, ठीक है। आप डिस्क्रिप्शन में इसको लिंक से ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपका टारगेट पीसीएस 2024 है, ये 2024 है, तेईस चौबीस नहीं है, तो आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। आप gyanpeeth institute का ऐप डाउनलोड करें और ये कोर्स अपने आप में कंप्लीट है। आपको इस तरह की जीएस होगी, उसके टेस्ट भी होगा, आपके एग्जाम से काफ़ी पहले आपका सब कुछ सिलेबस कंप्लीट होगा। जो एक्चुअल डिमांड है ना एग्जाम की, उसके बेस पर ये पूरा कोर्स डिजाइन किया गया है जीएस का। इसमें सी सेट सेकंड नहीं होगा, जीएस का कंप्लीट होगा, ठीक है, क्योंकि मेरिट उसी से बनती है। अगर आप ये कोर्स ले लेते हैं, यानी आपका टारगेट पीसीएस प्री के साथ साथ R O R O pre main सब कुछ, मतलब फाइनल आपको आर ओ आर ओ का भी टारगेट करना है, तो आपका कंप्लीट कोर्स है। इसमें बाकी दो लेने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस कोर्स में बाकी दो ऑटोमेटिकली शामिल हैं। इसमें आपको आर ओ आर ओ की हिंदी, एसे राइटिंग और जो आर ओ आर ओ की जी एस जिस लेवल की चाहिए, जो उसकी डिमांड है, वो आपको पूरी तरह से कंप्लीट मिलेगी। पूरी जी एस मिलेगी, पूरी हिंदी मिलेगी, एसे राइटिंग और पत्र लेखन सब कुछ इसमें मिलेगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। कोई भी कंफ्यूजन हो, कुछ भी आपको पूछना हो तो आप यूट्यूब पर कमेंट कर सकते हैं। अदरवाइज एक नंबर है हमारा हेल्पलाइन नंबर eight four four seven seven five five two eight nine, यहाँ पर आप कॉल कर सकते हैं।